हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ की geography 2nd book का हमारा चैप्टर फर्स्ट है। इसके IMPORTANT QUESTION देखने वाले हम। मेरा नाम है सत्येंद्र प्रताप और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, Eklavya Study Point मेरा यूज़र नेम है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि जनसंख्या वृद्धि या परिवर्तन से क्या अभिप्राय है। तो, अ, फर्स्ट बुक में भी था ये, अ, क्वेश्चन, तो वहाँ पे हम सीख चुके हैं कि किसी निश्चित समय अवधि में या फिर दो, अ, निश्चित दो समय अ, अ, अंतरालों के दौरान, ऐसे भी बोल सकते हो आप, जनसंख्या में जो होने वाला परिवर्तन होता है उसको हम जनसंख्या वृद्धि कहते हैं। ठीक है, ये जो जनसंख्या वृद्धि है ये ऋणात्मक और धनात्मक दोनों तरीके से हो सकती है। अगला क्वेश्चन है कि जनसंख्या घनत्व से क्या अभिप्राय है। देखिए, इसका मतलब ये होता है कि प्रति, अ, वर्ग किलोमीटर की जो इकाई है उसमें रहने वाले लोगों की संख्या जो होती है उसको हम जनसंख्या घनत्व के रूप में देखते हैं। जैसे कि मान लो एक वर्ग किलोमीटर में, ठीक है, कितने लोग रहते हैं, इसी से जनसंख्या घनत्व निकाला जाता है। तो भारत का जो जनसंख्या घनत्व है वो 382, अ, प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर है, जो कि 2011 की जनगणना के अनुसार है। ठीक है, अब यहाँ पे समझिए, देखिए क्या होता है कि ये जो, अ, जनसंख्या घनत्व होता है ये अलग-अलग जगह पे अलग-अलग हो सकता है। ये एक एवरेज बताया हुआ है भारत के अनुसार। ठीक है, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे आप देखो दिल्ली, दिल्ली क्या एक ऐसा श-, अ, ऐसा शहर है जहाँ पे जनसंख्या काफ़ी ज़्यादा है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे जनसंख्या घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर का, तो आपको यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप यही किसी पहाड़ी एरिया में, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश में देखोगे जाके, तो वहाँ पे आपको एक किलोमीटर में मात्र 16-17 लोग ही रहते हैं, 17 के करीब लोग रहते हैं केवल। तो आप सोचिए कि वहाँ पे कितने हैं, जबकि दिल्ली में आपको ज़्यादा मिल जाएंगे, 200-300 इस तरीके से मिल सकता है। तो आप समझ रहे हो कि ये जो जनसंख्या का घनत्व है ये अलग-अलग स्थान पे अलग-अलग हो सकता है। ठीक है, आगे क्वेश्चन है कि जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि की जो गणना है वो कैसे की जाती है। तो वास्तविक वृद्धि के लिए एक फॉर्मूला होता है। उसमें क्या होता है कि पहले जन्म देखे जाते हैं कि टोटल जन्म जो है वो कितने हुए, फिर उसमें से जो मृत्यु हुई है उसको लेस कर दिया जाता है, और फिर यहाँ पे प्लस में आप्रवास कितने हुए हैं और उत्प्रवास कितने हुए हैं। ठीक है, आप्रवास में से उत्प्रवास को माइनस करके फिर इन दोनों को आपस में जो भी आता है उसको जोड़ दिया जाता है। तो इस तरीके से जान, जो जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि होती है वो हमें मिल जाती है। एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पेपर में आता है कि भारत में कौन सा भाषाई समूह विशालतम है। वैसे तो भारत में चार मुख्य भाषा समूह हैं, लेकिन जो भारतीय आर्य समूह है ये सबसे ज़्यादा बोली जाती है। ठीक है, यानी जो हमारा नॉर्थ इंडिया है यहाँ पे मेनली भारत, अ, भारतीय आर्य समूह के लोग रहते हैं और भारतीय आर्य भाषा परिवार के लोग रहते हैं, इस भाषा को बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्रम की प्रतिभागिता दर क्या होती है। तो देखिए, कुल जनसंख्या में जो कार्यरत जनसंख्या होती है, जो काम पे लगी होती है, इनके अनुपात को श्रम की प्रतिभागिता दर कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये शॉर्ट क्वेश्चन है, ये आते हैं पेपर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में उत्तर पूर्वी राज्यों की भाषा, भाषाएँ किस भाषा परिवार से? अब उत्तर पूर्वी यानी आपसे नॉर्थ ईस्ट पूछा है और नॉर्थ ईस्ट में चीनी तिब्बती भा, जो भाषा परिवार है इससे संबंधित है, ठीक है। अगर उत्तर में पूछे तो आपका आर्य भाषा परिवार हो जाता है, दक्षिण में पूछे तो द्रविड़ हो जाता है। तो ये आपको पता होना चाहिए, आगे मैं आपको बताऊंगा विस्तार से, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक शॉर्ट क्वेश्चन और है कि भारत के संविधान में अंग्रेजी के अतिरिक्त कितनी भाषाएं हैं? तो 22 भाषाओं को और मान्यता मिली हुई है। इसके अलावा अब शुरू करते हैं हम IMPORTANT QUESTION. आर्थिक स्तर की दृष्टि से भारत की जनसंख्या को कितने वर्गों में बांट सकते हैं? ठीक है, आर्थिक स्थिति की नजर से देखना हमें, तो इसको हम तीन वर्गों में बांटेंगे। पहला तो है मुख्य श्रमिक, ठीक है, दूसरा है सीमांत श्रमिक और तीसरा है आश्रमिक। मुख्य श्रमिक कौन होते हैं? ऐसे व्यक्ति जो एक साल में कम से कम जिनको एक सौ तिरासी डेज, 183 डेज का जिनको काम मिला रहता है या वो जो काम करते हैं, तो उसको हम मुख्य श्रमिक बोलेंगे, ठीक है। इसके बाद सीमांत श्रमिक कौन होते हैं? ऐसे व्यक्ति जो एक वर्ष में एक सौ तिरासी डेज से उनको कम दिन काम मिलता है, वो सीमांत श्रमिक कहलाएंगे। और आश्रमिक में आप जानते हैं वो लोग जिनके पास काम ही ना हो, यानी कि जो बेरोजगार होते हैं उनको आश्रमिक में रखते हैं। तो तीन स्तर पे हम इसको डिवाइड करके देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत में जनसंख्या के असमान वितरण किस तथ्य को दर्शाता है? आप देखोगे कि भारत में जनसंख्या का असमान वितरण है, कुछ जगह पे आपको बहुत ज्यादा जनसंख्या दिखती है तो कुछ जगह पे आपको बहुत कम जनसंख्या दिखती है। तो ये ऐसा क्यों है, तो इसके पीछे क्या कारण है, क्या तथ्य हैं, ये आपको बताने। तो भारत की जो छिहत्तर प्रतिशत आबादी है वो यूपी, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और ये मध्य प्रदेश और राजस्थान, कर्नाटक, ठीक है, एवं गुजरात में बसती है। आगे देखते हैं कृषि के लिए उपयुक्त जलवायु, इसके पीछे कारण क्या है? तो सबसे पहला कारण ये है कि कृषि के लिए जलवायु जो है वो ठीक है, यानी यूपी, बिहार, पश्चिम बंगाल, ये जो राज्य हैं ये नदियों के द्वारा निर्मित उपजाऊ मैदान के अंतर्गत आते हैं, तो यहाँ की जो ज़मीन है वो उपजाऊ है और कृषि के लिए परफेक्ट है। तो इसलिए बड़ी जो जनसंख्या है उसका पोषण जो है ये जगह करती है, तो इसलिए यहाँ की जनसंख्या भी हमको क्या देखने को मिलती है, ज़्यादा देखने को मिलती है। सेकंड है औद्योगिक विकास। देखिए महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक जैसे जो राज्य है यहाँ पे कृषि के साथ साथ औद्योगिक विकास भी जनसंख्या का, अ, को अपनी तरफ आकर्षित करने का एक कारण है, क्योंकि जो जहाँ पे औद्योगिक विकास होता है, जहाँ पे उद्योग ज़्यादा होते हैं, तो वहाँ पे लोगों को बड़ी संख्या में रोजगार मिलता है। तो रोजगार के कारण भी वहाँ पे लोग ज़्यादा रहते हैं, तो वहाँ पे क्या हो जाता है, कहीं ना कहीं, अ, ये कारण भी उसको प्रभावित कर रहा है, ठीक है। तीसरा कारण क्या हो सकता है, सामाजिक सांस्कृतिक कारण, जैसे रीति रिवाज, धर्म, जाति, जनसंख्या के वितरण को ये भी प्रभावित करता है। तो ये हमारा हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट है कि 1901 से लेकर 1921 की जो समय अवधि थी उसमें भारत की जनसंख्या वृद्धि दर में स्थिरता या फिर हम कहेंगे कि नकारात्मक थी। क्यों था ऐसा? देखिए इस समय क्या था, जन्म दर और मृत्यु दर जो था जो दोनों ही ज़्यादा था, क्योंकि जनसंख्या जो थी ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी, ज़्यादा सुविधाएं नहीं थी, टेक्नोलॉजी का इतना विकास नहीं था, स्वास्थ्य सुविधाएं इतनी उपलब्ध नहीं थी, बहुत सारे इसके पीछे कारण है। तो इसीलिए जन्म दर भी ज़्यादा थी और मृत्यु दर भी ज़्यादा थी।
तो समझते हैं, देखिए स्वास्थ्य संबंधी सुविधाओं का उस समय में अभाव था, आज की तरह हॉस्पिटल वगैरह इतने उपलब्ध नहीं थे। लोगों में साक्षरता प्रतिशत भी काफ़ी कम था और खाद्यान्न और अन्य जो बेसिक सुविधाएं होती है वो भी मतलब पूरी तरीके से उसका वितरण नहीं था। तो ये कुछ कारण थे जिसके कारण जन्म दर भी ज़्यादा थी और मृत्यु दर भी ज़्यादा थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय युवा नीति, ये IMPORTANT QUESTION है, पेपर में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है, बहुत ही IMPORTANT QUESTION है, आता है। राष्ट्रीय युवा नीति जो थी वो कब कब अपनाई गई थी, ठीक है, यहाँ पे अपनाई आएगा। और इसके जो उद्देश्य हैं वो क्या हैं, तो ये 2003 में इसको अपनाया था। और इसके उद्देश्य हैं कि जो युवा हैं, जो किशोर हैं, उनका चहुमुखी विकास करना है और उनके गुणों को बेहतर मार्गदर्शन देना है ताकि वो देश के लिए क्रिएटिव कुछ काम कर सकें, अपना योगदान दे सकें। उनके अंदर देशभक्ति की भावना उत्पन्न करनी है, नागरिकता के गुणों को बढ़ाना है। ये है राष्ट्रीय युवा नीति, ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि जो हमारे किशोर है, जो यंग है, जो अडल्ट है, उनके सामने मुख्य समस्या जो है वो क्या आती है, ठीक है। जैसे हम किशोर अवस्था में आ जाते हैं तेरह साल से लेके हमारी जो अठारह उन्नीस साल की जो एज होती है, टीन एज जो हमारी होती है, उसमें हमारे सामने कुछ चुनौती, कुछ समस्याएं आती है, वो आपसे पूछिए कौन सी है। निरक्षरता, ज़्यादातर किशोर वर्ग विशेषतम स्त्रियां जो है वो निरक्षर हैं, जिसके कारण वे अपने परिवार, ठीक है, के विकास में योगदान नहीं दे पाते, एक कारण ही हो जाता है। सेकंड है कि औषध दुरुपयोग, यानी जो किशोर हैं वो उनकी शिक्षा जो है वो पूरी किए बिना ही विद्यालय को क्या कर देते हैं, छोड़ देते हैं, यानी वो औषध या फिर मतलब ड्रग्स या फिर कुछ नशे की चीज़ें जो हैं उसका रास्ता अपना लेते हैं, रास्ता भटक जाते हैं, नशा करने लग जाते हैं, जो कि समाज के लिए अभिशाप बन जाता है। उससे उनका खुद का तो शरीर खराब होता ही है, लेकिन समाज के लिए, समाज में भी एक गंदी आदत आ जाती है। तीसरा क्वेश्चन है विवाह की निम्न आयु। विवाह की जो आयु है वो निम्न है, ठीक है, कम कर रखी है, यानी आयु निम्न आयु उच्च मातृ मृत्यु दर का एक कारण बनती है। अगर कम उम्र में विवाह कर दिया जाएगा तो उससे जो माता है, जो कम उम्र में लड़की माँ बनेगी, तो ऐसे में कहीं ना कहीं उसको उसको मृत्यु हो सकती है, उसको कई तरह की समस्याएं आ सकती है, जिससे लिंग अनुपात भी हमारा क्या होता है, प्रभावित हो सकता है, ठीक है। फोर्थ पॉइंट है कि समुचित मार्गदर्शन का अभाव। आपको पता है कि आज के समय में जो सबसे ज़्यादा किशोरों को चाहिए वो है मार्गदर्शन। इनको सही समय में सही दिशा नहीं दिखाई जाती, सही मार्गदर्शन नहीं हो पाता, तो इसके कारण भी ये भटक जाते हैं और गलत मार्ग की तरफ चल देते हैं। तो ये कुछ समस्या या कुछ चुनौतियां हैं। भारत में लिंग अनुपात प्रतिकूल होने के चार कारण बताओ, यानी लिंग अनुपात सही नहीं है, इसके पीछे क्या कारण है? तो देखो, लड़कियों की अपेक्षा लड़कों के जन्म को यहाँ पे प्राथमिकता दी जाती है। अगर लड़का पैदा होता है तो खुशी मनाई जाती है, लड़कों को ज़्यादा महत्व दिया जाता है, कि ये कारण है। फिर कन्या भ्रूण हत्या, हालांकि आज के समय में कम है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं होता होगा ऐसा आज के समय में भी गाँव वगैरह में कन्या भ्रूण हत्या, ठीक है, ये किया जाता है। कुपोषण के कारण बाल्यावस्था में ही कन्या शिशुओं की मृत्यु हो जाती है, ठीक है, कुपोषण के कारण भी छोटी उम्र में ही लड़कियां जो हैं, शिशु जो है, कन्या शिशु, उनकी मृत्यु हो जाती है, एक कारण ये है। समाज में स्त्रियों को कम सम्मान प्राप्त होना, उनके स्वास्थ्य और पोषण पर ज़्यादा ध्यान ना दिया जाना, ये भी एक कारण है। तो इसी के कारण क्या है, लिंग अनुपात जो है भारत में प्रतिकूल, ठीक है। और लिंग अनुपात कैसे देखा जाता है, प्रति हजार पुरुषों में स्त्रियों की संख्या को देखा जाता है।
अगला क्वेश्चन है कि भारत में चार भाषा परिवार कौन से हैं और इनमें दो भाषा परिवार की विशेषता बतानी है। देखिए चार भाषा परिवार में एक तो आता है हमारा भारतीय यूरोपीय आर्य जो सबसे ज़्यादा बोला जाता है, दूसरा दक्षिण भारत की तरफ है द्रविड़, तीसरा है ऑस्ट्रिक और चौथा है नॉर्थ ईस्ट की तरफ जो कि चीनी तिब्बत है, ठीक है। ये चार भाषा परिवार है। अब इसमें से हम बात करेंगे विशेषता की, तो भारतीय यूरोपीय आर्य जो है इनकी बात करते हैं क्योंकि इनकी जनसंख्या जो है वो लगभग तीन चौथाई भाग जो है वो आर्य भाषा बोलता है, यानी इनकी जनसंख्या ज़्यादा है। इस परिवार की भाषाओं का संकेंद्रण जो है वो नॉर्थ इंडिया में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और इसमें हिंदी भाषा जो है वो मुख्य आती है, जो हम रहते हैं हम हिंदी भाषा बोलते हैं तो हम इस भाषा परिवार से संबंधित हैं, आप भी मैं भी सभी, ठीक है। इसके बाद दक्षिण भारत की बात करते हैं, साउथ, जहाँ पे तेलुगु, तमिल, कन्नड़, मलयालम इस तरीके की भाषाएं बोली जाती है, वो द्रविड़ के द्रविड़ भाषा परिवार के तहत आती है। तो कुल जनसंख्या का लगभग जो पांचवा भाग है वो द्रविड़ बोलता है और इस परिवार की जो भाषाएं हैं वो मेनली दक्षिण भारत में प्रायद्वीपीय पठार या छोटा पठार जो है उस क्षेत्र में बोली जाती है। इसमें तेलुगु, तमिल, कन्नड़, मलयालम ये भाषाएं आती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में जनसंख्या के घनत्व के स्थानिक वितरण की विवेचना करो। जनसंख्या का घनत्व जो है वो अलग अलग जगह पे अलग अलग है भारत के अंदर, तो इसके बारे में आपसे पूछा हुआ है, तो समझते हैं। 2011 की जो जनगणना हुई थी उसके अनुसार भारत का जो जनसंख्या घनत्व था वो तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था, यानी एक वर्ग किलोमीटर में तीन सौ बयासी लोग एवरेज निकाला गया है, इतने रहते हैं। राज्य स्तर पर जनसंख्या के घनत्व में बहुत ही विषमता है। अगर स्टेट में देखेंगे तो बहुत ज़्यादा, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश को देखोगे तो यहाँ एक किलोमीटर में केवल सत्रह लोग रहते हैं, जबकि बिहार में देखोगे तो वहाँ पे ग्यारह सौ छह रहते हैं। अब सोचो एक तरफ सत्रह लोग हैं और एक तरफ ग्यारह सौ छह है, अंतर देखो कितना ज़्यादा है, सोच भी नहीं सकते कि जमीन आसमान का अंतर है। तो आखिर ये जो असमान वितरण है ये क्यों है, ठीक है, इसी की विवेचना आपको करनी। तो केंद्र शासित प्रदेशों में दिल्ली का घनत्व सबसे ज़्यादा, ठीक है, सबसे अधिक, यहाँ पे ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस। अब सोचो दिल्ली में ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस प्रति वर्ग किलोमीटर है, जबकि अंडमान निकोबार की बात करें तो वहाँ केवल छियालीस फोर्टी सिक्स लोग ही रहते हैं। अब सोचो दिल्ली का कितना ज़्यादा है। मैंने बताया था ना आपको कि दिल्ली जो है काफ़ी कंजस्टेड हो रही है, तो कंजस्टेड कम जगह में ज़्यादा लोग रह रहे हैं, तो एक किलोमीटर में ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस लोग, जो कि बहुत ज़्यादा होता है। और अंडमान निकोबार की बात करें तो ओनली फोर्टी सिक्स लोग, तो ये असमान वितरण है, ठीक है। प्रायद्वीपीय भारत की अगर बात करें तो केरल राज्य का घनत्व जो है सबसे अधिक है, आठ सौ साठ लोग रहते हैं। तमिलनाडु पाँच सौ पचपन लोग रहते हैं यहाँ पे प्रति वर्ग किलोमीटर में। पर्यावरण की विपरीत दशाओं के कारण भी अगर हम देखें, जो नॉर्थ है या फिर जो नॉर्थ ईस्ट है, इन राज्यों में जनसंख्या का घनत्व तो आपको कम मिलता है। नॉर्थ ईस्ट के तो ज़्यादातर राज्य, चाहे आप असम चले जाओ या फिर आप मेघालय, मिजोरम, मणिपुर, अरुणाचल, तो आपको वहाँ पे इस लेवल का जनसंख्या घनत्व नहीं दिखता जैसा कि मतलब आपको नॉर्थ इंडिया में दिखता है, ठीक है। तो ये भी हो जाएगा आपके लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले भौतिक कारण, आर्थिक कारण नहीं बताने, भौतिक कारण बताने। तो देखो सबसे पहले उच्चावच, यानी कि जनसंख्या जो होती है, कोई भी जनसंख्या, वो ज़्यादातर कहाँ पे रहना पसंद करती है? समतल मैदान में। अब आप देखोगे जहाँ पे समतल होता है वहाँ पे जनसंख्या ज़्यादा होती है, लेकिन जहाँ पे ऊबड़ खाबड़ होता है, पहाड़ी एरिया होता है, वहाँ का जनसंख्या घनत्व तो आपको हमेशा कम मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे लोग रहना पसंद नहीं करते, या यहाँ पे जीवन कठिन है इसलिए लोग इतना नहीं रहते, यहाँ पे रोजगार, कई तरह की समस्याएं हैं। तो इसमें हमारे लिए क्या आ जाएगा कि जनसंख्या के बसाव के लिए मैदान जो है वो सबसे उपयुक्त होते हैं। पर्वतीय या जो फिर पठारी या फिर घने वर्षा वाले भागों में जनसंख्या जो होती है वो कम रहती है। उदाहरण के लिए भारत में जो उत्तरी मैदान है वो घना बसा हुआ है, जबकि जो पर्वतीय भाग है, ठीक है, या जो ज़्यादा वर्षा वाला एरिया है वहाँ पे जनसंख्या का घनत्व कम है। तो ये उच्चावच एक अच्छा पॉइंट हो जाएगा। दूसरा है जलवायु। जलवायु भी एक महत्वपूर्ण पॉइंट होता है, क्योंकि जलवायु जो है वो जनसंख्या वितरण को प्रभावित करता है। अगर आप थार मरुस्थल में बात करोगे जहाँ पे बहुत गर्म जलवायु है, या फिर पठारी भाग की, या फिर हिमालय के जो ठंडे क्षेत्र है वहाँ की बात करोगे, तो वहाँ पे आपको हमेशा कम घने बसे हुए दिखेंगे, यानी कि वहाँ पे बसावट जो है काफ़ी कम आपको देखने को मिलेगी। तीसरी चीज़ है मृदा। मृदा बहुत महत्वपूर्ण है, जहाँ पे मृदा उपजाऊ होती है, ठीक है, वहाँ पे आपको हमेशा ही जनसंख्या ज़्यादा मिलेगी, ठीक है, जैसे कि यूपी में, हरियाणा में, पंजाब में, ठीक है, पश्चिम बंगाल में, इस तरीके के कई सारे एग्जाम्पल हैं। और एक है जल की उपलब्धता, जहाँ पे भी पीने का स्वच्छ जल उपलब्ध होगा, ठीक है, लोगों की ज़रूरत के लिए जल उनको मिल जाएगा, तो अक्सर लोग वहीं पे ज़्यादा बसेंगे, तो ये भी एक कारण हो जाता है। तो ये चार जो थे महत्वपूर्ण कारण थे। तो इस चैप्टर से यही IMPORTANT QUESTION बनते थे जो मैंने आपको डिस्कस किए हैं। इसमें मैंने short questions आपको बताए, इसमें मैंने आपको long questions भी बताए, ठीक है। यही क्वेश्चन ज़्यादातर घूम घूम कर आते हैं आपके पेपर में, घुमा कर पूछ लेंगे, थोड़ी सी लैंग्वेज चेंज कर देंगे, इससे बाहर नहीं आता। तो आप टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लो, class twelfth E S P new group नाम से टेलीग्राम पे ग्रुप है, उसमें जुड़ जाइए। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को। जय हिंद, जय भारत।